Hello everyone, welcome back to the channel Shalini's creation. तो आज मैं आप लोगों को जो है वो शहद से और दही से ठाकुर जी का स्नान दिखवाने वाली हूँ। तो तीनों लोगों को आज मैंने जो है वो शहद से स्नान करवाया, दही से करवाया। तो काफ़ी लोगों ने बोला था कि पीताम्बरी से मत करवाया करिए, तो मैंने कहा कि चलो ठीक है, अब की बार मैं दही से करवाती हूँ। तो मैंने दही से जो है वो स्नान करवाया है और उसके बाद जब शहद से करवाया तो हाँ शाइनिंग तो आई है अच्छी खासी, पर क्या हुआ ना, जैसे कि पीताम्बरी से मैं स्नान करवाती थी हर बारी तो एक साथ ही पूरा जो उनका शरीर है वो एक साथ चमकता था। और दही और शहद से क्या हुआ कि मतलब कहीं कहीं पे शाइन आई, कहीं कहीं पे डलनेस दिख रही थी, तो वैसा सा हो रहा था जैसे पैचेस पड़ जाते हैं ना, ऐसा सा हो रहा था। पर फेस पे अच्छी खासी जो है वो शाइनिंग आ गई थी। तो अभी मैं इसी से जो है वो स्नान करवाया करूँगी और पीताम्बरी को अवॉइड करूँगी कि ना ही करवाऊँ। मतलब मैं वैसे भी इतना नहीं करवाती थी, पर ठीक है अब नहीं करवाऊँगी, इसी से करवाया करूँगी। तो बस मैं जो है वो स्नान करवाऊँगी। और आज मैं आप लोगों को जो है वो बहुत ही लाइट shringar दिखाने वाली हूँ। shringar में मैं कुछ भी नहीं करने वाली हूँ, मतलब गर्मियाँ बहुत ज़्यादा हैं मुंबई में, तो आजकल मैं बहुत ही लाइट तैयार कर रही हूँ तीनों लोगों को। हल्का सा निक्का टी शर्ट पहना दिया केशव को, और लड्डू माधव के पास तो निक्का टी शर्ट नहीं है, और तो मैं उन लोगों को मतलब सिर्फ ड्रेस पहनाती हूँ, बहुत ज़्यादा जेवर और कुछ भी नहीं, ज्वेलरी वगैरह कुछ भी इतना ख़ास नहीं पहनाती हूँ, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा गर्मी पड़ रही है। इसलिए जब हम लोगों को लगती है तो भगवान को क्यों नहीं लगेगी, उन्हें भी बहुत गर्मी लगती होगी। इसलिए आप लोगों से भी मेरी यही रिक्वेस्ट है कि इस टाइम जितना हो सके बहुत ही कम shringar कीजिए। और हाँ, जैसे कि एकादशी है या कुछ ऐसा पर्व है तो आप कर दीजिए, अदरवाइज़ उनको जैसे हम लोगों को गर्मी में रहना पसंद है उसी तरीके से उनको भी जो है वो गर्मी में रखिए। तो मैं क्या है ना, सिर्फ ये हल्की सी मैंने माला डाली है और ये वाले मैंने जो है वो स्टोन वाले कड़े पहना दिए हैं। अब मैं जो है वो मुकुट वगैरह कुछ भी नहीं लगाऊंगी, ना बाल लगाऊंगी, ऐसे ही जो है वो दोनों का shringar करूंगी। और माधव को भी बस ड्रेस पहना के और जो है वो उनके माला पहना दूंगी एक हल्की सी, और हाथ में उनकी चूड़ी पहना दूंगी, बस। इसके अलावा मैं कुछ नहीं करने वाली, क्योंकि मैं बहुत दिन हो गए मुझे, मैं ऐसे ही shringar कर रही हूँ, सर पे बाल वगैरह नहीं लगा रही हूँ। मुझे देख के ही बहुत वो लगता है कि बहुत ज़्यादा गर्मी है मुंबई में, तो इतनी गर्मी हो रही है इस समय, ये मौसम तो यहाँ बहुत गर्म होता है। तो देखा आपने कितने प्यारे लग रहे हैं, दोनों लोग रेडी हो गए हैं। और केशव को भी मैं ऑरेंज कलर की टी शर्ट पहनाऊंगी और इसके नीचे एक फ़िरोज़ी कलर की जो इनकी पजामी है वो पहनाऊंगी, क्योंकि टी शर्ट में थोड़ा सा वही ब्लू कलर का टच है इसलिए। और कोविड का बहुत ही बुरा हाल चल रहा है, आप लोगों के यहाँ सब लोग सेफ़ तो हैं, प्लीज़ सब घर में रहिएगा। मुंबई में और बाकी सारे ही शहरों में बहुत ही ज़्यादा बुरा हाल है। इवन मेरे बहुत सारे रिलेटिव ऐसे हैं और बहुत लोग परेशान हैं, मैं आप लोगों को बता भी नहीं सकती। और मेरे घर तक में बहुत लोग परेशान हैं, जिस कारण से मैं वीडियो भी नहीं लेके आ पा रही हूँ।
और हो सकता है आगे भी मैं इसी तरीके से जो है वो तीन तीन चार चार दिन में एक वीडियो पोस्ट कर पाऊँ, क्योंकि जब आपके साथ सब अच्छा होता है ना, घर वाले अच्छे होते हैं तो आपको काम करने में अच्छा लगता है। लेकिन कुछ भी चीज़ को आप इंजॉय करते हो, लेकिन जब घर वाले आपके परेशान होते हैं तो यकीन मानिए कुछ भी नहीं कर मिलता है, मन ही नहीं लगता है कहीं पे भी। तो प्लीज़ मैं आप लोगों से भी यही कहूँगी कि सब लोग सेफ़ रहिए, घर में रखिए और आप सब ध्यान रखिए और हो सके तो अपने रिलेटिव्स के सबके कांटेक्ट में रहिए। किसी को हेल्प की ज़रूरत हो तो बेझिझक उनकी हेल्प करें, डरे नहीं कि उनको कोरोना है तो हम उनकी हेल्प नहीं करेंगे। प्लीज़ सबकी हेल्प कीजिए। ये इस समय इतनी तेज़ी से फैल रहा है कि एक ना एक दिन जो है वो सबको इसकी चपेट में आना है। आप कितना भी, फिर भी जितना हो सके अपने से सेफ़ रहिए आप लोग। तो वही मुझे छोटी सी आप लोगों को अपडेट देनी थी कि बहुत सारे लोग मेरे घर में भी परेशान हैं। मेरे मम्मी पापा जो हैं, उनको भी जो है वो कोविड हो गया है तो उस वजह से मन बहुत ज़्यादा परेशान है और अब वो लोग बहुत ज़्यादा ठीक हो चुके हैं और होपफुली आने वाले दिनों में जो है वो बिल्कुल अच्छे हो जाएँगे, स्वस्थ हो जाएँगे। आप सब भी प्रेयर कीजिएगा। और बस मैं सबसे यही कहना चाहूँगी कि आप अपने अपनों का ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए साथ साथ अपना भी ख्याल रखिए। बहुत ज़रूरी है इस टाइम कि हम सब लोग जो हैं वो अपने अपने घरों में सेफ़ रहें। जो लोग बाहर निकल रहे हैं मजबूरीवश, प्लीज़ उन लोगों से भी कहिए कि बहुत प्रिकॉशन के साथ बाहर निकलें और पूरा हैंड वॉश अच्छे से करें और बस सब अपना ध्यान रखें। बस आप लोगों से मेरी एक छोटी सी यही रिक्वेस्ट है कि सब अपना ध्यान रखिए। और बस तीनों ठाकुर जी जो हैं वो रेडी हो चुके हैं और केशव के मैं इसके अलावा कुछ नहीं करने वाली, माला वगैरह कुछ नहीं पहनाऊंगी, सिंपल सा ही तैयार करूँगी। और बस आप लोग देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं सादे से तैयार होके भी। बस ठाकुर जी सब पर अपनी कृपा बनाए रखें और अगला आने वाला टाइम जो है वो सबके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा आए। मैं बस यही जो है वो ठाकुर जी से रिक्वेस्ट करूँगी। और आज का वीडियो मैं यहीं ख़त्म करती हूँ। I hope आपको पसंद आया हो। तो मैं मिलती हूँ आपको अपने अगले वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।